Attention everyone. So I'm teaching you within 5 to 7 minutes how to recognize any word. See, English में जितने भी शब्द होते हैं, जब भी आप कोई वर्ड को पढ़ोगे ना, कोई भी वर्ड पढ़े, सेंटेंस पढ़े, या कुछ भी english में पढ़े, वो इन parts of speech में से ही होता है। इन्हें हम कहते हैं parts of speech. वो या तो आपका नाउन होगा, प्रोनाउन होगा, Verb होगा, एडवर्ब होगा, Adjective होगा, preposition होगा, conjunction होगा या फिर इंटरजेक्शन होगा। इससे बाहर नहीं होगा, जो भी होगा वो इसमें से ही होगा। नाउन की बात करो तो हर किसी व्यक्ति का नाम, जगह का नाम, वस्तु का नाम, वो सारी चीजें नाउन में आती है। मैंने कहा राम, श्याम, सोहन, मोहन, सीता, गीता सब होता। मैंने कहा लड़का, लड़की, school, college, university, church, temple, pen, pencil, है ना, जितने भी आपके सराउंड में चीजें दिख रही है जिनको आप टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, all these things that you can touch, that you can feel, that you can see are nouns. This is the definition of the noun. Pronoun जो शब्द नाउन के बदले उपयोग हो। राम एक अच्छा लड़का, राम स्कूल जाता, राम पढ़ाई करता, राम english सीखता, राम यहां आता, राम सेंटेंसेस बनाता, बार बार राम बोल रहे हो, राम के बदले क्या यूज कर सकते हो आप? ही यूज कर सकते हो। सीता के बदले she use कर सकते हो, it use कर सकते हो, this use कर सकते हो, that use कर सकते हो। तो he, she, it, this, that, ये सारे आपके प्रोनाउन हैं। साथ में ही से जो बनता है हिम, ये भी प्रोनाउन है। शी से जो हर बनता है ये भी प्रोनाउन है। इट से तो इट बनता है, दिस से this ही बनता है, दैट से दैट बनता है। इनका पॉजेसिव जो होता है, पॉजेसिव दो प्रकार का होता है, एक एडजेक्टिव भी होता है, देखो इधर, ये पॉजेसिव आपका दो प्रकार का होता है। पॉजेसिव एक आपका एडजेक्टिव भी होता है और एक आपका प्रोनाउन भी होता है। ये देखना, जब आप कहते हो my plus noun, my pen, your pen, our pen, their pen, his pen, her pen, तो यहां पर यह आपका एडजेक्टिव है, क्योंकि इसके बाद देखो आप क्या लगा रहे हो, नाउन। हमेशा याद रखना स्टूडेंट कि भाई जब भी किसी नाउन के आगे अगर कोई वर्ड लगा है तो वो आंख बंद करके एडजेक्टिव ही होगा, ये अपने दिमाग में फिट कर लेना, क्योंकि एडजेक्टिव हमेशा नाउन के आगे ही लगता है। This is the universal truth, ये कभी नहीं बदलेगा। एडजेक्टिव को पहचानना हो तो किसके आगे जो लगे, कोई पूछे कि माय और माइन में क्या अंतर है, तो उसको बोलना कि माय जो है वो एडजेक्टिव होता है। कौन सा एडजेक्टिव? तो बोले पॉजेसिव एडजेक्टिव। लेकिन माइन क्या होता है? तो बोले प्रोनाउन होता है। कौन सा प्रोनाउन? तो बोले पॉजेसिव प्रोनाउन। बोले दोनों में क्या अंतर है? तो बोले my pen होता है, लेकिन माइन के साथ में पेन नहीं आता, माइन अकेले ही आता है। जब आप कहोगे ये मेरा है तो this is mine, लेकिन जब ये काम कहोगे ये मेरा पेन है तो आप कहोगे this is my pen.
ये डिफरेंस है। ऐसे ही यूअर से बना है योर्स, ये भी अकेले आता है। ऐसे ही आर से बना है आर्स, ऐसे देयर से बना है देयर्स, ऐसे ही हिज से बना है हिज, यहां भी हिज और यहां भी his, S मत लगाना। हर से बना है हर्स, इसमें एस लग जाता है। तो ये अकेला आता है भाई। अब आ जाओ वापस फिर से, तो ये थे प्रोनाउन। ये क्या थे? प्रोनाउन, वे शब्द जो नाउन के बदले उपयोग हो। तीसरा बताने की जरूरत नहीं है, एक्शन, क्रिया। मैंने कहा गो, कम, स्पीक, है ना, इसी के अंदर आपकी हेल्पिंग वर्ब भी आ जाती है, is am are was were will be, ये सब आपकी एक्शन कहलाती है। एक्शन में आपकी finite verb, non finite verb सारी चीजें इंक्लूड होती हैं। इस पर डिटेल वीडियो बनाया गया है। इसके बाद है वर्ब्स। वर्ब्स क्या होती है, और सॉरी एडवर्ब्स क्या होती है? जो किसी वर्ब की विशेषता बताए। अगर आपने ध्यान दिया हो तो अभी हमने कुछ वर्ड पढ़े थे, ग्रेजुअली, सडनली, ठीक है, प्रोविडेंशियली, ये सारे वर्ड जिनके लास्ट में L R, slowly, clearly, honestly, है ना, ये जिनके लास्ट में एल वाई आ रहा है, ठीक है ना, जिनके लास्ट में क्या आ रहा है, एल वाई। तो एडवर्ब का एक फॉर्मूला होता है कि भाई एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई लगा दो तो एडवर्ब बन जाता है। कम ऑन, क्या कहा मैंने? एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई लगा दो। आप देखो ग्रेजुअल एक एडजेक्टिव है, उसमें एल वाई लगा ग्रेजुअली। सडन एक एडजेक्टिव है, उसके लास्ट में एल वाई लगा सडनली। स्लो एक एडजेक्टिव है, उसके लास्ट में एल वाई लगा स्लोली। क्लियर एक एडजेक्टिव है, उसके लास्ट में एल वाई लगा क्लियरली। ऑनेस्ट एक एडजेक्टिव है, उसके लास्ट में एल वाई लगा ऑनेस्टली। तो एडवर्ब वो शब्द होते हैं जो वर्ब की विशेषता बताते हैं। किसकी? वर्ब की। जैसे देखो मैंने कहा she is speaking. अब एक लड़की है वो बोल रही है, अब मान लो वो कैसा बोल रही है, क्लियरली बोल रही है तो she is speaking clearly, ईमानदारी से बोल रही है तो she is speaking honestly, boldly बोल रही है साहस से तो बोल्डली, ठीक है ना, तो she is speaking clearly, she is speaking honestly, she is speaking boldly. जो भी आप बताना चाहते हो, जो भी बोलना चाहते हो वो बन जाएगा। तो एडवर्ब जो होती है वो किसकी विशेषता बताती है? एडवर्ब जो होती है वो वर्ब की विशेषता बताती है। और कुछ एडवर्ब तो ऐसी होती है जो एडजेक्टिव की विशेषता बता देती है। जैसे देखो मैंने कहा she is a good girl, वह एक अच्छी लड़की है, तो यहां पर गुड क्या है? एडजेक्टिव। अब मैंने कहा she is a very good girl, ये लो भाई, तो यहां गुड की विशेषता बताने के लिए आगे क्या लगाया आपने? वेरी लगाया। तो वेरी आपका क्या हो गया? एडवर्ब हो गया। मतलब कुछ एडवर्ब ऐसी होती है जो एडजेक्टिव की विशेषता बता देती, जबकि एडजेक्टिव किसकी विशेषता बताता है? नाउन की।
याद रखना english grammar में नाउन की विशेषता इकलौता शब्द parts of speech में बताता है, वो है आपका एडजेक्टिव, विशेषण जिसको कहते हैं। और विशेषण को पहचानने के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना, दो गोले बनाने हैं। ये एक लड़का है, मैंने कहा लड़का कैसा है तो वो लड़का ऑनेस्ट है, लड़का कैसा है तो बोले लड़का ब्रेव है, लड़का कैसा है तो बोले लड़का स्मार्ट है, लड़का कैसा है तो बोले लड़का इंटेलिजेंट है, लड़का कैसा है तो बोले लड़का क्रिएटिव है। आ रही बात समझ में? तो भैया ये स्मार्ट, इंटेलिजेंट, क्रिएटिव, ऑनेस्ट, ये सब क्या है? लड़का कैसा है तो बोले लॉन्ग है, लड़का कैसा है तो बोले टॉल है, लड़का कैसा है तो बोले स्मॉल है, लड़का कैसा है, जैसे जो भी है। अब लड़के से मतलब नहीं है, लड़की भी हो सकता है, लड़की से मतलब नहीं है। पेन है, मैंने कहा पेन कैसा है तो बोले एक्सपेंसिव है, सस्ता है तो बोले चीप है, ब्लैक है, रेड है, येलो है, ग्रीन है, सारे कलर जो होते हैं वो सब एडजेक्टिव होते हैं। तो एडजेक्टिव वो जो किसी नाउन की विशेषता बताए। अब आप देख लो इसके बाद नाउन ही आएगा, ठीक है। मैंने कहा honest boy, honest girl, honest speech, ठीक है ना, ऑनेस्ट सेइंग, है ना। ऐसे brave boy, brave girl, brave warrior, योद्धा जो होता है उसको कहते हैं। ऐसे मैंने कहा smart girl, smart cellphone, smart boy, smart work, hard work और स्मार्ट वर्क बोलते ना, इंटेलिजेंट गर्ल, इंटेलिजेंट बॉय। तो ये सब जो है नाउन के आगे लगकर नाउन की विशेषता बताते हैं। अब इन्हीं के लास्ट में आप क्या लगा दो, ly लगा दो तो एडवर्ब बन जाता है। ऑनेस्टली, ब्रेवली, स्मार्टली, इंटेलिजेंटली, creatively, ये सब क्या है आपकी एडवर्ब बन गई, है ना। तो ऐसे समझना होता है कुल मिला के, कोई भी चीज टफ नहीं है। अब बात करते हैं प्रीपोजिशन और कंजंक्शन की। ये बच्चों को बड़ा दिक्कत देती है कि सर ये प्रीपोजिशन और कंजंक्शन में क्या डिफरेंस है। भाई प्रीपोजिशन का मीनिंग अलग होता है, प्री प्लस पोजिशन मतलब नाउन या प्रोनाउन के आगे लगकर उसका संबंध किसी दूसरे नाउन या प्रोनाउन से करे। नाउन या प्रोनाउन के आगे लगकर उसका संबंध किसी दूसरे नाउन या प्रोनाउन से करे तो वो शब्द आपका प्रीपोजिशन कहलाता। आगे लगकर, इसलिए प्री लिखा है हमने। The words which are used before any noun or pronoun to show their relation with another noun and pronoun, they are called prepositions. मैंने कहा भाई मैं बिहार से हूं, तो आप कहोगे I am from Bihar.
अब यहां पर बिहार जो है एक नाउन है और आई जो है वो एक प्रोनाउन है, तो इस आई का संबंध बिहार से बताने का काम कौन कर रहा है? फ्रॉम कर रहा है। अगर ये फ्रॉम को मैं यहां से हटा दूं और सेंटेंस बोलूं I am Bihar, मैं बिहार हूं, जो कि गलत है। आप एक स्टेट कैसे हो सकते हो भाई? I am MP, मैं एमपी हूं, क्या सही है? No, I am from MP, मैं मध्य प्रदेश से हूं। I am from Indore, मैं इंदौर से हूं। तो ये जो फ्रॉम आया है this is actually preposition. अब आप बोलोगे सर जब ये प्रीपोजिशन हो गई तो फिर सर कंजंक्शन क्या होती है? तो भैया इधर एक चीज सीखो, है ना, in, into, within, on, at, upon, from, by, with, since, for, through, beside, besides, beneath, under, below, above, over, between, among, before, after, ये सब आपकी होती है प्रीपोजिशंस। लेकिन कंजंक्शन अलग चीज है दोस्त। कंजंक्शन वो जो कि एक सेंटेंस का दूसरे सेंटेंस से जोड़ दे, एक नाउन को दूसरे नाउन से जोड़ दे, संबंध नहीं बताया, जोड़ दे। जोड़ दे मतलब मैंने कहा Ram and Shyam are playing hockey. बताओ यहां दो नाउन को किस किस ने जोड़ा है? एंड ने। तो एंड क्या हो गया? कंजंक्शन हो गया। ये संबंध नहीं बता रहा है, ये जोड़ने का काम कर रहा है। इसीलिए देखो जंक्शन का मतलब क्या होता है, पहले जंक्शन को देखो। जंक्शन का मतलब होता है जहां पर किसी चीज का जोड़ हो रहा हो उसको जंक्शन कहते हैं। आपने देखा होगा रेलवे जंक्शन होते हैं, तो जो जंक्शन का मतलब होता है जोड़, जहां पर तीन चार चीजें आकर मिल रही हो। तो कंजंक्शन मतलब होता है जो जोड़ने का काम करे। तो भैया राम एंड श्याम, इसको जोड़ने का काम कौन कर रहा है? एंड। तो एंड क्या हो गया? कंजंक्शन। अभी आपने एक वर्ड पढ़ा था अदरवाइज, मैंने कहा पढ़ाई करो वरना आप फेल हो जाओगे। तो क्या लिखा था हमने? हमने लिखा था study otherwise you will fail. मुझे बताओ इसमें जोड़ने का काम किसने किया है? स्टडी एक सेंटेंस है, you will fail एक सेंटेंस है, जोड़ने का काम अदरवाइज ने किया, तो ये क्या हो गया? ये आपका एक कंजंक्शन हो गया। तो parts of speech की समझ को डेवलप करो। कोई भी वर्ड लिखा है तो उसके पीछे का लॉजिक देखो कि नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, adjective, preposition, conjunction, interjection है, और है तो क्यों है, what is the reason, reason क्या है, क्यों, क्या कारण है कि भाई इसको हम कंजंक्शन बोल रहे हैं, क्या कारण है कि इसको प्रीपोजिशन बोल रहे हैं, क्या कारण है इसको नाउन बोल रहे हैं, क्या कारण है, उसका स्वभाव, उसका नेचर, उसका व्यवहार, उसका विचार।
अरे यार मुझे बताओ, व्यक्ति की परख किससे करते हो? उसके स्वभाव से? हा? अरे व्यक्ति को परख क्या उसके कपड़ों से कर लेते हो आप? जब तक उसका नेचर समझ, तो नेचर समझो। जो व्यक्ति, अब इसका नेचर क्या है, ये जोड़ देता है। इसके नेचर क्या है, ये नाउन या प्रोनाउन के आगे लगकर उसका संबंध बताते हैं। अच्छा, कुछ वर्ड तो ऐसे होते हैं जो प्रीपोजिशन की तरह भी काम करते हैं और कंजंक्शन की तरह भी। जैसे मैंने एक वर्ड लिखा बिफोर, मैंने एक वर्ड लिखा आफ्टर, तो बिफोर आफ्टर ऐसे दो वर्ड हैं जो कि प्रीपोजिशन भी है और कंजंक्शन भी है। जब आप कहोगे मैं आपके सामने हूं तो I am before you, यहां पर यह बिफोर आपका प्रीपोजिशन है। लेकिन जब आप कहोगे I had done my work before you came, आपके यहां आने से पहले मैं अपना काम कर चुका था, तो यहां पर बिफोर आपका क्या है, यह आपका कंजंक्शन है भाई, राइट। तो यह भी आपको थोड़ा ध्यान देना है कि एक ही वर्ड बिफोर प्रीपोजिशन की तरह भी काम कर रहा है और एक ही वर्ड बिफोर आपका at the same time conjunction की तरह भी काम कर रहा है। तो ये समझ को डेवलप करना है सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि प्रीपोजिशन क्या है, कंजंक्शन क्या है। और अब ये सिली क्वेश्चंस नहीं पूछने आपको कि सर प्रीपोजिशन क्या होती है, कंजंक्शन क्या होती है, ये क्या होता है, वो क्या होता है, क्योंकि ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। कंजंक्शन, प्रीपोजिशन कंप्लीट कर लिया हमने। इंटरजेक्शन क्या होते हैं, ऐसे शब्द जो आश्चर्य को व्यक्त करें, है ना, जैसे मैंने कहा वाव what a beauty, तो ये वर्ड वाव क्या है, ये आपका इंटरजेक्शन है, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें आप देखो कि नाउन क्या है, प्रोनाउन क्या है, वर्ब क्या है, एडवर्ब क्या है, एडजेक्टिव क्या है, प्रीपोजिशन क्या है, कंजंक्शन क्या है, इंटरजेक्शन, ये सारी की सारी चीजें जो है parts of speech की कैटेगरी में आती है। और अब जब भी कोई सेंटेंस पढ़ो तो तुरंत उसको पढ़ के समझ में आ जाना चाहिए ये तो नाउन है, ये तो प्रोनाउन है, ये तो वर्ब है, ये एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, ऑटोमेटिक समझ में आना चाहिए। और जब ऑटोमेटिक समझ में आती है ना चीजें तो बड़ा मजा आता है पढ़ने।